अभी MIUI का एक लेटेस्ट कैमरा ऐप का अपडेट आया है, जिसमें आपको काफ़ी कुछ नए Ui देखने को मिलते हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग एक फीचर्स ऐड किया गया है, जो कि Photographer के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। लेकिन ये कैसे काम करेगा, क्या-क्या चीज़ आपको नई देखने को मिलती है, वो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। और मॉर्निंग में मैं आपको है जो भाई system launcher का एक अपडेट प्रोवाइड किया था, जो कि MIUI 13 Android 13 का था, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स देखने को मिलते हैं और इम्प्रूवमेंट भी काफ़ी अच्छा खासा करा गया है। आपने उस वीडियो को चेकआउट नहीं किया तो चेक कर लेना और अपने सिस्टम ऐप को अपडेट कर लेना ताकि आपको काफ़ी बेटर फीचर्स मिल सके। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे जो कि हमारे कैमरे के अपडेट से रिगार्डिंग होने वाला है। और Download Link हर बार की तरह आपको टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से Download आप कर सकते हो। सबसे पहले आप यहाँ पे नोटिस करो कि यहाँ पे जो कैमरा का आइकन है ना, जो कि आप हमेशा से देखते हुए आए हो, ये सिमिलर है, लेकिन अपडेट के बाद ये चेंज होने वाला है। और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कैमरे के अगर मैं वर्जन की बात करूँ तो वो आपको देखने को मिलता है four point three dot zero zero four one eight zero dot four, ठीक है। ये है जो डिफ़ॉल्ट वाला कैमरा है, लेकिन यहाँ पे आपको एक रेड डॉट देखने को मिल रहा होगा, जो कि शायद किसी किसी फ़ोन में नज़र आ सकता है, किसी में नज़र नहीं आ सकता। और यहाँ पे आप देख सकते हो ओल्ड Ui देखने को मिल रहा है। ये जो मेरे पास Mi 11X है, इस पर भी मैंने कैमरे को अपडेट कर रखा है, लेकिन यहाँ पे कोई भी साइन चेंज नहीं हुआ। तो जो आइकन है ना, वो किसी किसी में चेंज हो रहा है और किसी किसी में चेंज नहीं हो रहा, तो वो आप देख लेना। और यहाँ पे मैं अगर अबाउट पे जाता हूँ तो आपको देखने को मिलता है ये है four point five dot zero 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 five one one dot zero. और यहाँ पे अनइंस्टॉल का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसे आप चाहो तो अपने मर्जी के हिसाब से अनइंस्टॉल भी कर सकते हो, जो कि मैंने अब अनइंस्टॉल कर दिया। और अनइंस्टॉल करने के बाद भी सेम आइकन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और आप देख सकते हो इसमें भी सिमिलर वर्जन आ चुका है, जो कि four point three dot zero zero three nine six zero dot five का है, जो कि करीब करीब इसमें भी 4.3 हमें देखने को मिल रहा था। लेकिन अब अपडेट कैसे करने और क्या चेंज आएगा, चलिए वो देख लेते हैं। तो इसका APK मैंने प्रोवाइड कर दिया है, आपको बस Download करना है और अपने फ़ोन के अंदर इस तरीके से अपडेट कर लेना है। कुछ ही सेकंड के अंदर आपका जो डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप है वो अपडेट हो जाएगा और आपको नया लुक दिखना शुरू हो जाएगा और नए फीचर्स वगैरह भी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और ये रहा हमारा 4.5, और यहाँ पे भी आइकन में आप देख सकते हो कि साइन दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ पे आऊँगा तो देखोगे इसका जो साइन पहले था, आइकन जो पहले था, वो चेंज हो चुका है, जबकि ये सेम मेरे Mi 11X के अंदर चेंज नहीं हो रहा था, बट यहाँ पे चेंज हो गया। तो आप कमेंट करके बताना कि क्या आपका आइकन चेंज होता है अपडेट के बाद या नहीं होता। अब जैसे ही अपडेट होता है आप इसे ओपन करो। फर्स्ट टाइम अगर आपने डेटा क्लीन कर रखा है तो परमिशन लेगा, अदरवाइज पहले से आपने कैमरा यूज किया है तो कोई भी परमिशन नहीं लेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब यहाँ पे आप देखोगे कि डॉक्यूमेंट्स का साइन नीचे आ चुका है, वीडियो का साइन आपको नीचे देखने को मिल रहा है, और इनके जो टेक्स्ट वगैरह है ना, ये पहले से चेंज हो चुका है। पहले थोड़ा डिफरेंट देखने को मिल रहा था, अब यहाँ पे आपको डिफरेंट नज़र आता है। साथ ही साथ यहाँ पे point six x, one x और टू एक्स आपको लिखा हुआ मिलता है, जबकि ओल्ड कैमरे Ui की बात करें तो उसमें ये चीज़ें आपको नज़र नहीं आती। जैसे कि इस फ़ोन का मैं ओल्ड वाला कैमरा जो कि आप स्टिल यूज कर रहे हो, इसको अगर मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि आप सिर्फ डॉट देखने को मिलता है और उस पर क्लिक करने के बाद पॉइंट सिक्स एक्स और वन एक्स नज़र आता है। और इनके बीच में आप देख सकते हो गैप कितना ज़्यादा है और इनका टेक्स्ट भी थोड़े डिफरेंट है और यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट्स का लुक दिखाई नहीं दे रहा है, जो कि स्टिल आप यूज कर रहे होगे। लेकिन अपडेट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पास पास आ चुके हैं और डॉक्यूमेंट्स का यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे आप प्रोटेक्ट कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट्स को, जो कि पहले हमें मोर में नज़र आता था बट अब ये बाहर आ चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे वाटरमार्क वगैरह है जो लगा सकते हो। इसके बाद अगर हम मोर पे जाते हैं तो यहाँ पे EY में ज़्यादा चेंज नहीं किया गया है, जो फीचर्स आपका कैमरा सपोर्ट करता है ऑफिशियली वही फीचर्स रहेंगे, बस थोड़ा सा मॉडिफिकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इसके बाद जैसे ही आप फोटो के ऊपर आते हो, उसके बाद यहाँ पे ट्रिपल नाइन पे जाते हो, आपको एक यहाँ पे वॉइस शटर कमांड का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है जो कि सेल्फी वगैरह ज़्यादा लेते हैं, जैसे कि आप फ़ोन को अपने स्टैंड पे डाल दिया और बस कमांड दिया और आपका फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। और इस कमांड से पहले आपको फ़ोन के पास आना पड़ता था, टाइमर सेट करना पड़ता था, उसके बाद क्लिक करके पीछे जाना पड़ता था, लेकिन अब वैसा नहीं करना पड़ेगा। बस यहाँ पे आपको जो शटर पे क्लिक कर देना है और फ़ोन को स्टैंड पे लगा के दूर चले जाना है और वहाँ से कमांड दे देना है, आपका फ़ोन फोटो क्लिक कर देगा। जैसे कि आप देखो यहाँ पे कमांड ऑन करते हैं, यहाँ पे जो इसका शटर बटन है इस पर भी आपको वॉइस का साइन देखने को मिलता है, जो कि ये ऑप्शन हमें पहले देखने को नहीं मिलता था। और इस पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे दिखाई देगा कि क्या आपको कमांड देना है, जिसके बाद ये फोटो क्लिक करेगा, जो कि हमारा चीज़ है। जैसे कि मैं आपको अब यहाँ पे कमांड के थ्रू यहाँ पे क्लिक करके दिखाता हूँ फोटो कि ये काम कैसे करता है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट यूज करने वाला हूँ, तो आप देखना क्लिक हो गया, वंस अगेन क्लिक हो गया। तो इस तरीके से आप इस वॉइस कमांड का यूज करते हुए फोटोज वगैरह जो क्लिक कर सकते हो, जो कि भाई काफ़ी फायदेमंद है, जो कि बैक कैमरे के लिए काम कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे सेल्फी की बात करें तो यहाँ पे सेल्फी में भी आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाओगे कि सेल्फी में भी आपको यहाँ पे पाल्म का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वॉइस शटर वगैरह का। तो सेल्फी में भी इसका आप बेनिफिट ले सकते हो, जो कि हमारे फ़ोटो के लिए काम करने वाला है। तो ये नया चेंज आपको देखने को मिलता है आपके फ़ोन के अंदर, जो कि आप चाहो तो अपने फ़ोन के अंदर यूज कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे कि आपका फ़ोन अगर लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन पे रन कर रहा है ना, तभी शायद ये कैमरा काम करेगा। अगर आपका एंड्रॉयड 10 या शायद 11 है तो उस पर शायद काम ना करे, तो ये चीज़ आप ज़रूर चेक कर लेना। और अगर आपके मन में डाउट है कि भाई क्या पता कैमरा ऐप अपडेट करने से हमारे फ़ोन का कैमरा ख़राब ना हो जाए, मदरबोर्ड ख़राब ना हो जाए, तो भाई ये गलतफहमी निकाल दो, क्योंकि जब भी कोई कैमरा अपडेट या system app update आता है ना, वो आपके सिस्टम के कंफर्टेबल होता है तभी इंस्टॉल होता है, अदरवाइज इंस्टॉल नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप MIUI के अंदर वन प्लस का स्टॉक कैमरा डालने की कोशिश करोगे, पोर्ट वाला नहीं सिंपल वाला जो स्टॉक बाय डिफॉल्ट रहता है, तो इसमें इंस्टॉल नहीं होगा, क्रैश कर जाएगा। नोकिया का डालोगे, सैमसंग का डालोगे, किसी का भी कैमरा का एपी के स्टॉक वाला अगर डालोगे किसी अदर फोन के अंदर ना, तो वहाँ पे इंस्टॉल नहीं होता है, क्रैश हो जाता है, क्योंकि वो उसके सिस्टम के Ui के साथ कंफर्टेबल नहीं होता, सिर्फ वो अपने ओएस के अंदर इंस्टॉल हो पाएगा। तो सेम चीज़ें यहाँ पे भी है। और जो कैमरा मैंने अभी आपको प्रोवाइड किया है बाई एपी के ना, ये आगे चल के जब कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा उसमें इंक्लूड रहेगा और आपके फ़ोन का है जो Ui चेंज हो जाएगा। या मे बी अगर पॉसिबल हुआ तो आपको सिस्टम ऐप अपडेटर में कैमरा का अपडेट देखने को मिल जाए, बट ये रेयर केस में ही होता है कि कैमरा का ऐप अपडेट आपको system app update में देखने को मिलेगा। ये अक्सर आपके MIUI के अपडेट के साथ ही जो अपडेट कर दिया जाता है, जो कि मे बी आपको 14 वाले अपडेट में देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में, या उसके पहले भी मिल सकता है, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन आप बेनिफिट लेना चाहते हो तो सिंपली आप अपने कैमरे को अपडेट करके इन फीचर्स को एक्टिवेट कर सकते हो और बेनिफिट ले सकते हो। और अगर आपके मन में डाउट आता है कि क्या इससे कैमरे के क्वालिटी में कोई फ़र्क पड़ता है, तो जी नहीं, ऐसा कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा, जैसा आपका क्वालिटी था सेम वैसा ही रहेगा। बट मे बी पिछले वाले Ui या वर्जन की वजह से आपका कैमरा का क्वालिटी थोड़ा सा अगर बिगड़ा है तो इसमें हल्का फुल्का इंप्रूवमेंट की चांसेज है, लेकिन डाउन साइड में नहीं जाएगा, इतना श्योरिटी है। बट फिर भी आपको डर लगता है कि भाई नहीं मेरा कैमरा ख़राब हो जाएगा, तो भाई आप मत करना, दूर ही रहना ठीक रहेगा। ओके, सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।